वीडियो नमबर 15 लीनियर रिग्रेशन विड मल्टिपल रिग्रेशर्स एस पार्ट अपॉनमेट्रिक्स अप्रेक्टिकल अप्रोच यूजिंग स्टेटा एंड आर अभी तक हमने सिंपल लीनियर रिग्रेशन और उसकी टेस्टिंग की बात की कुछ टर्मिनॉलोजी हम ने देखी हम उन टर्म्स को थोड़ा सा फर्दर जो है वो अंडरस्टेंड करेंगे इसी चेप्टर में इससे अगले वली वीडियो में जो क्रेंट वीडियो स्टार्ट हो रही है उसमें जो एक इंतहाई इंपॉर्टेंट कॉंसेप्ट है जिस पे इस वीडियो में बात हो रही है वो है ओमिटेड वेरियेबल बाइस एक और concept जिस पे इन वीडियो में बात होगी linear regression with multiple regressors के title के अंडर वो है holding the effect of other variables constant causality और वो उसी तरह से adjusted r square मैं यह जफिट में चुँके there are more than one regressors नो तो multiple adjusted r square थोड़ी सी बात होगी multi collinearity की तो please आप इन वीडियो को देखे और इस चीज़ को समयने की कोशिश करें स्वाल हमारा वो ही है क्या class size कम करने से test score बढ़ जाता है हम इस स्वाल का जवाब डूणने की कोशिश करते हैं उस जवाब डूणने के सिलसले में ही हम अपनी econometrics के ये different concepts को study करते रहेंगे तो let's go with omitted variable bias omitted variable bias जो है basically क्या चीज़ है हमने पिछली जो है वो chapter में देखा जब हमने unbiasgnis की बात की तो वहाँ पे जो हमने हमारी first assumption थी expected value of u given x equal to 0 कि u और x के दरमयान में कोई correlation नहीं है अब अगर कोई variable ऐसा था जो कि x से correlated था लेकिन आपने उसको model में include नहीं किया तो it means कि x और u में वो u में चला गया u आपके पास एक random part है random part में कोई भी correlated चीज़ नहीं होनी चाहिए along with x तो इसलिए अब हम देखते हैं कि आपके पास omitted variable बाइस है क्या तो ऐसा variable जो y variable जो आपका outcome variable है उसको affect करें और जो variable आपने right and side पे शामिल किया हुआ है x उसके साथ वो correlated हो अगर आपने उसको model में नहीं डाला तो it will cause omitted variable बाइस अभी थोड़ी देर में मैं आपको दो conditions बताता हूँ for omitted variable बाइस तो अगर आप उसको omit कर देंगे तो आपका जो OLS estimator जो coefficient आया था जैसे minus 2.28 आया था पिछले वाली वीडियोज में वो basically bias दोगा upward होगा downward होगा ये हम बाद में देखते हैं तो look here दो conditions का satisfy होना ज़रूरी है अगर आपके पास एक variable जो है वो basically correlated है यानि कि आपके पास y जो है equal to beta 0 plus beta 1 x1 plus x2 एक variable था या z एक variable था तो ये z यहां पे include होना चाहिए था अगर ये z variable अगर ये z variable x1 से correlate हुआ और ये z variable y को भी effect करता है तो आपने अगर इसको नहीं डाला तो ये z कहां पे चला जाएगा u में चला जाएगा तो x1 और z correlated है z आपके पास u में है तो x और u आपके पास correlated हो जाएगे तो ये आपके पास OLS estimator अनबाइस नहीं रहेगा तो ये दो conditions का होना जरूरी है far a variable to be included in the model कि एक ये जो z variable है इसको y का determinant होना चाहिए और इसको x के साथ correlated होना चाहिए मैं हलका सा पास ले रहा हूँ आपके जैनों में एक स्वाल आ रहा है और बहुत सारे जिनों ने अगर पहले से कभी पड़ा है तो उन लोगों के जैनों में बहुत ज़दा आ रहा है के जी अगर ये correlated हुए तो फिर तो ये multi-collinearity का issue हो ये correlated हुए तो multi-collinearity का issue होगा इस चीज़ को हम देखेंगे ऐसा नहीं है इनका correlated होना ज़रूरी है highly correlated या perfectly correlated नहीं होने चाहिए अगर ये correlated नहीं हो तो इनको एक equation में डालने का कोई जो है वो sense नहीं है तो holding the effect of other variables constant तभी तभी ये statement दी जाती है ताके z का effect constant hold करते हुए x1 का effect y पे measure किया जा सके इसको कहते हैं मेरी एक और वीडियो इस पे मुझूद है एक और playlist में आप उसको देख सकते हैं but at the moment हम दो conditions पे बात कर रहे हैं कि z का x1 के साथ correlated होना y का determinant होना अगर ये दो conditions satisfy हो जाए और आपने उसको include नहीं किया model में तो this will lead to omitted variable bias मैं यहां पे आपके सामने वो जो हमारी example है जो problem जिसको हम solve कर रहे हैं उसको देखते हैं कि आपके पास जो है वो ये कैलिफोर्निया का data है कैलिफोर्निया मैकसी को इके साथ border करता है तो उस border करने से क्या होता है कि बहुत सारे जो है वो immigrants हैं जो कि US में आके settle होते हैं और वो non native English speakers होते हैं तो वो बच्चे जो English learners हैं वो usually थोड़े से poor income background से belong करते हैं तो क्या as a result क्या हुआ कि जो districts relatively income में poor हैं जहां English learners ज्यादा हैं तो वहाँ आपे बच्चों का वहाँ class size भी large है और English learner होने की वज़ा से उन बच्चों का test score भी as compared to native English learners कम आता है तो यह दो conditions satisfy हो रही हैं जो हमने अपने पिछले वाला simple linear regression देखी थी कि test score जो है वो basically beta naught plus beta 1 student teacher ratio plus अब अगर English learner ज्यादा होंगे तो test score कम होगा तो इसका मतलब है English learner एक variable है percentage of English learner children जो के test score को affect करता तो पहली condition satisfy हो गई और percentage of English learners ज्यादा होंगे तो student teacher ratio जो है वो class size ज्यादा होंगे क्योंकर उन districts की income relatively poor है तो इसका मतलब है ये एक committed factor था जो हमने पिछले वाले models में नहीं लगाया तो अगर ये दो condition satisfy हो गई और आप ने इसको model में include ना किया तो this will lead to omitted variable bias इसी तरह से आप सोच सकते हैं कि वो parents जो के ज्यादा well off हैं वो ऐसे schools में बच्चों को बीजेंगे जहां class size ज्यादा नहीं है जो हमारे अपने भी तरह हम अगर अगर आपने जो है वो countries की बात करें तो यहाँ पे भी ये होगा और वो बच्चों को शाम में tutoring भी दे देंगे अगर यह वो factors test score को भी effect करें और class size से भी correlated हो तो यह दो conditions अगर satisfy हो गए और आपने उनको model में शामिल ना किया तो it means कि this is this will lead to omitted variable bias और जो आपका estimate होगा वो basically अगर आपने उन factors को include नहीं किया तो जो आपके results हैं वो flawed होंगे अब हम देखते हैं दो conditions और लेते हैं जो यह दोनों मेंसे एक को fulfill करती हैं दूसरे को नहीं करती हैं let's say बच्चों का test की timing's अब बच्चों की test की timing's देखिए तो अगर आप morning में grade 1, 2 के बच्चों का test लेंगे तो उनका test score ज्यादा अच्छा आएगा यह class size को affect, यह test score को तो affect करता है अगर आप यहां पे timing की बात करने तो but timing कुछ small class size के test बाद में होते हैं कुछ small large के होते हैं तो इसलिए timing जो है वो student teacher ratio से correlated नहीं है तो एक condition satisfy हुई, पहली condition जो पिछली slide में आमने mention की थी वो satisfy हुई लेकिन डूसरे वली नहीं हुई तो इसलिए यह omitted variable बाइस नहीं आएगी डूसरी example लेते है, parking lot available outside schools अगर class size बड़े होंगे तो एक well of societies में तो car तो हर बंदा रखता है तो वहाँ पे you need more car parking lots, but car parking lots की base पे test score को कुछ नहीं होने जा रहा, तो यहाँ पे दूसरी condition satisfy पहली नहीं हुई तो it will also not lead to omitted variable bias तो दो conditions बार बार में बात कर रहा हूँ, एक उसका outcome variable या dependent variable का determinant होना, और दूसरा उसका जो regressor जो आपका treatment थी उसके साथ उसका correlated होना, यह दोनों बातें अगर fulfill होंगी तो आपके पास जो है वो omitted और आपने अगर उस variable को शामिल नहीं किया तो it will lead to omitted variable bias मैं again wall कर रहा हूँ, बहुत सारे दोस्त कंफ्यूज होते हैं कि जी आप यह कह रहे हैं, regressors के दरमयान correlation होना जरूरी है yes, yes and yes high correlation या वो जो perfect correlation या वो होना no तो इसलिए otherwise वो holding effect of other variables constant और वो सारा कुछ उसकी कोई sense ही नहीं है अगर मैं test score को इस पे अलग से regress कर दो, जो दूसरे variables हैं उन पे अलग से regress करता जहूं तो उनका एक model में आने की कोई sense नहीं है अगर आपको इस पे ज्यादा देखना हो तो fresh, wow, theorem, technical, mathematical, आप देख सकते हैं मैं देखूंगा अगर किसी जगा पे इसको explain कर सका तो मैं अगर summarize कर दूँ तो simply omitted variable bias अगर आपके पास एक variable model ना होना चाहिए था होने का criteria क्या है, कि आपको variable model में include करना चाहिए या नहीं करना चाहिए तो दो criteria एक वो dependent variable का determinant हो और वो class size वो जो आपके regressor के साथ correlated हो अगर ये दोनों criteria फुल्फिल होते हैं आपने model में include नहीं किया तो this will lead to omitted variable bias ये omitted variable bias हमें पता है हमने पिछले chapter में ये चीज़ देखी थी तो अगर आप इसको देखें तो ये basically अगर तो ये covariance 0 हो गया तो इसका मतब़ा x और u correlated नहीं है but अगर ये ना हुआ the row x u means के आपके पास जो x1 variable था वो x2 variable के साथ correlated था लेकिन x2 कहां पे है x2 तो आपने अगर शामिल नहीं किया तो वो u में है तो row x u will not equal to 0 अगर हुआ तो basically this will lead to omitted variable bias और OLS estimators biased हो जाएंगे तो ये बेटा 1 hat बेटा 1 को approach नहीं करेगा बलके साथ में ये factor आ जाएगा तो this is biased factor तो इसकी dimension क्या होगी वो depend करेगा कि row x u अगर positive है तो ये जो है बेटा 1 hat upward biased होगा अगर negative है तो बेटा 1 hat downward biased होगा तो ये basically हम देख रहे हैं अब देखे before I go for multiple linear regression model उससे पहले हमेशा डेटा को tables और graph की बेस पे explain करने की कोशिश किया करें ठीक है बहुत सारे बहुत सारे re-node economicians, economists जो है वो कहते हैं my first preference is tables and graphs even आपका जो डीटन है नोबल लारियेट है उसका भी 2019 का paper देख लें वो कहते है tables, tables is my first choice but tables and graphs first choice में आपको effort ज्यादा करनी पड़ती है let's move तो ये आप देखें तो अगर आप सब को एकटा move करें तो ये आपको पास six fifty seven, six fifty test score आपके पास difference आया seven point four लेकिन अगर आप इसको break down करें percentage English learners low है, इसके दरम्यान में इसमें हैं इसमें हैं तो ये number of schools जिनका ये scores हैं तो आप देखें तो जब आपके पास यहां पे percentage English learners ज्यादा हैं और class size भी देखें large है और आपके पास यहां पे देखें जब दोनों जगों पे percentage English learners low थे तो उनका test score difference कम था लेकिन यहां पे देखें तो test score ज्यादा है, it means कि percentage English learners are also correlated with your class size और उससे आपका test score भी effect हो रहा है तो वो दोनों conditions satisfy होती है causality regression and regression analysis इस पे मैं अगली वीडियो में बात करता हूँ क्योंकि it's getting very long तो वो दोस्ट जिनको net में problem होती है तो उनके लिए सुनना ज़रा मुश्कल हो जाता है, thank you for watching, इससे अगले वाली मेरी वीडियो में holding other effect of other variables constant, adjusted r square, multiple linearity, causality in concepts को हम explain करेंगे thank you for watching, take care